भारत के सबसे बड़े मिशन यानी मेक इन इंडिया मिशन का साथ देने के लिए अब एक और भारतीय कंपनी उभर कर सामने आई है, जहां पर कंपनी ने खुद लगभग 150 करोड़ रुपए निवेश करने की जानकारी खुद शेयर की है, जो भारत के आत्मनिर्भर भारत मिशन का समर्थन करेगी। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं भारत की एक छोटी सी कंपनी जिनका नाम है Godawari E-mobility. बेसिक तौर पर बात करें तो ये कंपनी इलेक्ट्रिक थ्री व्हीलर्स को मैन्युफैक्चर करने का काम करती है और भारत के कई राज्यों में अपने थ्री व्हीलर्स को सप्लाई भी करती है। लेकिन कंपनी ने recently the Economics Time, Business Standard जैसे कई बड़े मीडिया हाउसेस को रिपोर्ट देते हुए बताया कि वो नेक्स्ट ईयर यानी कि वर्ष 2022 से लेकर के 2023 के बीच में लगभग 150 करोड़ रुपए का निवेश करने वाले हैं इन electric vehicle इंडस्ट्री, जिससे वो आने वाले फ्यूचर में अपने कुछ two wheelers, two wheeler cycles, three wheelers और भी कई नए प्रोडक्ट्स को लॉन्च करेंगे। जहां पर ये सारी जानकारी शेयर की गई है कंपनी के डायरेक्टर सिद्धार्थ अग्रवाल जी के द्वारा। वर्तमान समय के बारे में बात करें तो कंपनी छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, बिहार, उत्तराखंड, दिल्ली, हरियाणा, महाराष्ट्र, पंजाब और भी कई भारत के राज्य हैं जहां पर अपने electric vehicle को ऑपरेट करवाती है। और अब नई प्लानिंग के साथ कंपनी Raipur में अपनी नई electric vehicle manufacturing unit लगाने वाली है, जिसके लिए वो 150 करोड़ रुपए का निवेश करेंगे। सो वर्ष 2022 के अंत तक लगभग कंपनी 50 करोड़ रुपए का निवेश करेगी। उसके बाद वर्ष 2023 में लगभग 100 करोड़ का निवेश कंप्लीट करेगी। वहीं हम कंपनी की रिपोर्ट्स के मुताबिक माने तो कंपनी बहुत जल्द 1 लाख दो पहिया और 1 लाख तीन पहिया वाहनों का उत्पादन बड़ी आसानी से कर पाएगी। वहीं हम इनके कुछ थ्री व्हीलर electric vehicle के बारे में बात करें तो वो औसतन एक बार चार्ज करने पर 100 से 120 किलोमीटर तक का माइलेज बड़ी आसानी से देते हैं। इसी के साथ में अगर लास्ट चीज़ बताएं तो कंपनी कुछ समय बाद 45 से ज़्यादा शहरों में अपने electric vehicle को संचालित करना शुरू कर देगी। तो आप लोगों के इस प्रोजेक्ट के बारे में क्या राय है कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा। भारत के ऐसे ही अपडेट पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe कर सकते हैं। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।